What's up guys, I hope you are doing well. I am Veer, welcome to Study Lover family. तो कैसे हो मेरे दोस्तों, मैं आशा करता हूँ शानदार तरीके से आप लोग अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हो, अपनी सेहत, फैमिली और पढ़ाई के ध्यान काफी अच्छे से रख रहे हो। I hope कि आप लोगों ने सारे फेस्टिवल शानदार तरीके से सेलिब्रेट कर लिए होंगे। तो फिर से आप लोगों को हैप्पी भैया दूज टू ऑल ऑफ you. मुझे लगता है कि आज का दिन यानी कि सैटरडे और कल का दिन आप लोगों को सारी चीज़ें प्रॉपर वे में निपटाकर अपनी पढ़ाई को अब ढंग से स्टार्ट कर देना चाहिए। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी दो तीन दिन आप लोग एंजॉय कर चुके हो। अब कोशिश करो कि थोड़ा थोड़ा पार्ट अपना निकाल कर पढ़ाई पर भी फोकस दो, क्योंकि जो बच्चे ऑलरेडी रेगुलर लेक्चर देख रहे हैं और जिन्होंने एक भी लेक्चर मिस नहीं किया है वो आप लोगों से बहुत आगे निकल गए होंगे जिन्होंने अभी गैप मारा है। ठीक है, तो आप लोग जैसे पीछे की चीज़ें अब कवर करोगे तो कोशिश करना कि जल्दी जल्दी कवर करना उसको, ताकि आप लोग उस स्पेस में आकर लग सको जो कि ऑलरेडी रेगुलर लगे हुए हैं। देखिए यार, ये स्कूल नहीं होता है यहाँ पर, ये आप लोग का एक कंपटीशन वाला जोन होता है। यहाँ पर आप लोग जरा सा भी अगर ढीला पड़े तो रेस के बाहर हो जाओगे। तो यहाँ पर आप लोग को जरा सी भी कोताही नहीं बरतनी है, अपने आप को कॉन्टिन्यूसली आप लोग को एक स्टडी जोन में रखना है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप लोग को बाबा बन जाना है, नहीं, आप लोगों को पढ़ाई भी करनी है और इंजॉय भी करना है। इसी को कहते हैं अपने आप को मैनेज करना। टाइम को कोई मैनेज नहीं कर पाता है, अपने आप को मैनेज करना होता है हम लोग को टाइम के हिसाब से, क्योंकि 24 आ रहे हैं सबके पास में 24 घंटे हैं। अब उसको क्या मैनेज करोगे, 24 में से 23 तो होने वाले नहीं है, 24 के 25 तो होने वाले नहीं है। पर हाँ, आप लोग अपने आप को कितना मैनेज कर पाते हो उस 24 आवर के हिसाब से, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। और इसके लिए सबसे ज्यादा जरूरी क्या है, वो है मोटिवेशन। तो बोला यह जा रहा है कि यहाँ पर अगर तीन चीजें आप लोग लेकर चलते हो जिनको बोलते हैं एपीआई। एपीआई का मतलब क्या है, इसको बोलते हैं यहाँ पर बेसिकली ये एक्टिवेशन, इसी के साथ में परसिस्टेंस और यहाँ पर इंटेंसिटी। एक्टिवेशन और परसिस्टेंस और इंटेंसिटी आप लोग बोल सकते हैं कि एक तरीके से अपने आप को इस तरीके से लेकर चलना है कि आप लोगों को एक तो लेजी नहीं रहना है, ठीक है। अपने आप को किसी पर्टिकुलर मुद्दे पर अगर रख लिया आप लोगों ने तो आप लोगों को उसको कॉन्टिन्यूसली एक तरीके से दृढ़ रहना है उस पर, चाहे कुछ भी क्यों ना हो जाओ, और हाई इंटेंसिटी के साथ में काम करना है, यानी कि एक तरीके से आप लोग कुछ भी करने बैठे तो लगना चाहिए कि इंसान काम कर रहा है। अगर ये सारे कॉम्पोनेंट आप लोगों के अंदर है तो मुझे ये लगता है कि आप लोगों को मोटिवेशन ऑलरेडी आप लोगों के अंदर है, एक्स्ट्रा मोटिवेशन की रिक्वायरमेंट ही नहीं है। तो हमेशा कोशिश करो अपने आप को इन जोन में रखने की, और फिर देखो रिजल्ट जो है वो आप लोगों का शानदार निकल कर आएगा, ठीक है। एक क्वेश्चन के साथ में लेक्चर को स्टार्ट करूंगा और ये जो पार्ट होगा हमारा डिस्कशन का दो पार्ट में डिवाइड होगा। पहले पार्ट में आप लोगों को देखने को मिलेगा जो कि हम लोग एडिटोरियल देखेंगे, दूसरे पार्ट में हम लोग न्यूज एनालिसिस देखेंगे। तो आज के जो एडिटोरियल है वो काफी इंपॉर्टेंट है, ये काफी आप लोगों ने सुना होगा यहाँ पर बेसिकली हुक स्ट्रेटजी के बारे में। ये हुक स्ट्रेटजी क्या है इसके बारे में डिटेल में समझेंगे और क्या क्या कंडीशन अभी देखने को मिल रही है इसके बारे में, तो काफी डिटेल में मैं आप लोगों से डिस्कस करने वाला हूँ आंसर राइटिंग के लिए और कॉन्स्टिट्यूशन एंगल क्या बन सकता है, ठीक है। एक है यहाँ पर बेसिकली आप लोगों को देखने को मिलेगा अभी हमारी कंट्री में एक दवाई जो कि बनाई गई है, इसके बारे में डिस्कस करेंगे, जिसको अभी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा अप्रूवल दिया गया है, इसके बारे में जानेंगे। और एक और काफी प्यारा आर्टिकल है यहाँ पर, ये स्टार्ट तो किया गया कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 26 से स्टार्टेड, पर लेकिन स्टार्टिंग में चीजें स्टार्ट करने के बाद में फिर ये बताया गया हमारे देश में क्या क्या चीजें हैं, हमारे देश में जो कानून है वो कैसे हैं, तो उसके बारे में हम लोग समझेंगे अच्छे से कि हम लोग किस तरीके चीजों को चेंज कर सकते हैं। तो ये आर्टिकल भी काफी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। और इसके बाद में फिर हम लोग न्यूज एनालिसिस का पोर्शन देखेंगे। तो कुछ ऐसा हमारा डिस्कशन रहेगा।
जो कि काफी शानदार तरीके से प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू या फिर किसी भी इंडिया के अंदर आप लोग एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, स्टेट पीसीएस या इवन Banking की भी अगर आप लोग तैयारी कर रहे हैं तो हर जगह करंट अफेयर आप लोगों से पूछा जाता है। तो इसलिए एक डाउट मत रखिए, करंट अफेयर को कवर करिए, एक न्यूज़ पेपर पकड़ लीजिए, आप लोग हमेशा फायदे में रहेंगे, ठीक है। क्वेश्चन आप लोगों के सामने यहां पर बात की जा रही है यूट्रोफिकेशन के बारे में। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो यूट्रोफिकेशन का मतलब क्या होता है? बोला जा रहा है कि natural ageing of lake by nutrients enrichment of its water, ठीक है। तो यहां पर पहला ये बोला गया कि एक तरीके से यहां पर आप लोगों ने सुना होगा ना, कई बार लेक के अंदर काफी कुछ न्यूट्रिएंट्स वगैरह बेसिकली एक तरीके से भर जाते हैं, तो उसकी वजह से चीजें देखने को मिलती हैं, ठीक है। नेचुरल जो बेसिकली बात की जा रही है ageing of lake by nutrients deficit, यहां पर डेफिसिट बात कर दी, पहले में बोला एनरिचमेंट, यहां पर डेफिसिट, ठीक है। नेक्स्ट बोला गया natural expansion of the lake with time, ठीक है, यानी कि बढ़ना लेक का, और या फिर डेप्थ एक तरीके से जो गहराई बढ़ना उसका लेक का, ये बोला गया है। तो सही आंसर इसका क्या है यहाँ पर यूट्रोफिकेशन का, इसका आंसर आप लोग सर्च कीजिए, फिर आप लोगों में इसका आंसर बताऊंगा, ठीक है। बाकी लेक्चर को अच्छे से एंजॉय करना। और आज है सैटरडे, सैटरडे में आप लोग का एक निबंध आता है, तो वो मैं टेलीग्राम पर पोस्ट कर दूंगा निबंध, और इसी के साथ में फेसबुक पर अगर आप लोग कनेक्टेड है ग्रुप में आंसर राइटिंग में तो वहां पर ही पोस्ट कर दूंगा। और आप लोगों को संडे में जो एथिक्स की केस स्टडी मिलेगी वो भी आप लोग जरूर अटेम्प्ट किया कीजिए। अगर ये अगर UPSC या फिर स्टेट पीसीएस के आप लोग सीरियस कैंडिडेट है तो इसको आप लोग लाइफ का पार्ट बना लेना चाहिए, ये आप लोगों को बहुत फायदा पहुंचाएगा, ठीक है। अभी यहां पर हम लोग बात करेंगे H double O C H, तो होच त्रासदी इसको स्टर्जी भी बोलते हैं। आखिर ये क्या है? पहले तो सबसे पहले आप लोगों को यहां पर मैं बताता हूं आखिर ये न्यूज में किस लिए है, क्योंकि रिसेंटली अभी कई सारी ऐसी कंडीशन आप लोगों को देखने को मिलेगी कि जो शराब पी जाती है उसकी वजह से बहुत बुरी कंडीशन निकल कर आती है कई सारे एरिया में। जैसे कि अभी अगर बात करें यहाँ पर इंडिया के अंदर बहुत सारे ऐसे केस देखने को मिले जहां पर एक तरीके से ऐसी शराब पी जाती है जो कि सब स्टैंडर्ड की होती है, यानी कि एक तो प्रॉपर शराब बनाई जाती है एक प्रॉपर डिटेल के साथ में साइंटिफिक मेथड के थ्रू, एक होता है कि फालतू की शराब बना लेना इधर उधर और फिर उसको पीने की वजह से लोगों की जान जाना। बिहार में अभी रिसेंटली चौबीस लोगों की जान गई, उत्तर प्रदेश में कुछ दिनों पहले कई सारे लोगों की जान गई थी, इसी के साथ में आसाम में भी कई सारे लोगों की जान गई। इवन यहां पर दो हज़ार नौ में गुजरात में, वेस्ट बंगाल में दो हज़ार ग्यारह में, मुंबई में दो हज़ार पंद्रह में, बिहार में दो हज़ार सोलह में, उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड में दो हज़ार उन्नीस में। तो दुनिया भर के लोगों की जान अब तक जा चुकी है। यहां पर जब बात करते हैं एक पर्टिकुलर जो सब स्टैंडर्ड जो लेवल की शराब पीना, यानी कि जिन लोगों को शराब पीने में, शराब पिए बिना जिनका लोगों का काम नहीं चलता है, उन लोगों को अब किसी भी तरीके की शराब अगर मिलती है तो यहाँ पर उसकी वजह से उसको पीते हैं, तो कई बार ऐसा होता है कि जहरीली शराब होती है एक तरीके से, जिस तरीके से शराब बनाई जानी चाहिए वो शराब नहीं होती है। आप लोगों ने सुना होगा देसी एक तरीके से पौवे वगैरह, आप लोगों ने सुना होगा लोकल एरिया में बोलते थे कि देसी पौवे पी रहा है तो ठीक है। तो वो क्या होता है बेसिकली, वो सब स्टैंडर्ड एक तरीके से दवा, एक तरीके से शराब बनाई जाती है जो कि लोकल एरिया में इसको तैयार किया जाता है। तो नॉर्मल जो शराब बनाई जानी है उसके स्टैंडर्ड से हटकर लोकल एरिया में उसको तैयार कर देना बिना एक प्रॉपर पैटर्न को फॉलो हुए, तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो नॉर्मली जो अल्कोहल है यहाँ पर ये बनाई जाती है फर्मेंटेशन के थ्रू, ठीक है। तो फर्मेंटेशन के थ्रू यहाँ पर शुगर जो स्टैची बेसिकली सब्सटेंस होते हैं उसके थ्रू यहाँ पर बनाया जाता है, जिसके चलते यहाँ पर जो इंक्रीज की जाती है अल्कोहल कॉन्सेंट्रेशन इसमें।
तो अल्कोहल कॉन्सेंट्रेशन जो देखने को मिलती है वो एक प्रॉपर यहाँ पर एक साइंटिफिक मेथड के थ्रू क्या क्या उसके अंदर चीजें वो फॉलो की जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर बात करें इंग्रेडिएंट जो रहते हैं यहाँ पर इसके अंदर, या तो इथाइल अल्कोहल या फिर ये एथेनॉल आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है। पर लेकिन होता क्या है, जब यहाँ पर आप लोग बोलते हैं इलिसिट लिकर, यानी कि एक तरीके से ऐसी लोकल शराब जो कि गलत तरीके से बनाई जाती है, अनलाइसेंस तरीके से, यानी कि कोई परमिशन नहीं है उनके पास में और बिल्कुल अनसाइंटिफिक तरीके से बनाई जाती है, तो इसमें पता चला जो जो कंपोनेंट मिलाने होते हैं वो ऊपर नीचे हो जाते हैं। तो इसकी वजह से यहाँ पर कई सारे लोगों की जान जाती है। और ये जो सब निकल कर लाया गया है यहाँ पर, ये बेसिकली अलास्का में एक वर्ड यूज किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिकली उससे इसको निकाल कर लाया गया, इसको बोलते हैं H double O C H I N O, ठीक है। तो होचिनो के नाम से, होचिनो इंडियंस इसको बोलते हैं बेसिकली, वहां से ये शब्द निकाल कर लेकर आया गया है। तो इसके चलते कभी लार्ज स्केल पर ये चीजें देखने को मिलती है। और ये माना जाता है अगर जो मिथाइल अल्कोहल है इसकी क्वांटिटी अगर दस मिली अगर दस मिलीलीटर इसमें मिल जाए तो ये अंधा बना सकती है इंसान को, अगर तीस मिल जाए तो इंसान की डेथ ले सकती है ये दस से लेकर तीस घंटे के अंदर अंदर। तो इथाइल अल्कोहल जो है वो एक तरीके से टेस्ट करती है, मतलब ये लाइक जैसे कि एथेनॉल वगैरह आप लोग ये ये यूज की जाती है शराब वगैरह, उसी के जैसा टेस्ट होता है, पर लेकिन इसके अंदर जो इंग्रेडिएंट्स रहते हैं, जो चीजें मिलाई जाती है वो बिल्कुल डिफरेंट आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो इसकी वजह से मैंने अभी बताया कि अलग अलग एरिया में अलग अलग लोगों की काफी ज्यादा जान यहाँ पर गई है, ये एक तरीके से ऐसा आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो इसको पॉइजन की तरीके से देखा जाता है, ये एक जहर बन जाता है, पर लेकिन पीने वाले तो हैं पीते, उन्हें कहते हैं मेरे हस्बैंड मुझसे प्यार नहीं करते हैं, वो नहीं है गुत्थी का गाना। तो वही है कि शराब पीने का एक बार को अगर बन गया तो फिर ये दिक्कत देखने को मिलती है, तो इसको रोकने की कोशिश की जाती है। नॉर्मली मेथेनॉल याद रखिएगा C S three O H, यहाँ पर basically as a methyl alcohol, ये एक तरीके से अदर नेम से अगर इसको पुकारे तो ये बोलते हैं, तो ये सिंपलेस्ट फॉर्म ऑफ अल्कोहल के तरीके से इसको देखा जाता है। पर लेकिन यार देखिए, अगर मैं आप बोलूं आप लोगों को मिक्स वेज आप लोगों को बनानी है तो मिक्स वेज में एक प्रॉपर पैटर्न में आप लोगों को चीजें डालनी पड़ेगी, ठीक है। बैलेंस डाइट में आप लोगों को बोलूं तो प्रॉपर पैटर्न में आप लोगों को चीजें लेनी पड़ेगी। कोई भी इंग्रेडिएंट्स ऊपर नीचे हो गया, आप लोगों को बोलो चाय बना के लेके आनी है, ठीक है, उसमें चीनी की जगह अगर नमक डाल दिया तो कैसा रहेगा, ठीक है। चाय पत्ती जो है वो एक तरीके से दो तरीके के लोग होते हैं, एक तो काफी हाई टाइट चाय पीते हैं और एक पीते हैं हल्की सी फीकी सी, एक तरीके से नहीं हो जो हल्की सी चाय की पत्ती डाल दी। तो इस तरीके से हर एक टेस्ट अलग हो जाएगा इंग्रेडिएंट्स के मिलने से। अब सोचो कि अगर इस तरीके से इंग्रेडिएंट्स इनमें ऊपर नीचे किए जाए तो क्या कंडीशन देखने को मिल सकती है। तो इसीलिए खासकर उन एरिया में, गुजरात में आप लोगों को पता है ड्राई स्टेट है नॉर्मली अगर देखा है, बिहार भी नीतीश कुमार जी के द्वारा ड्राई स्टेट बना दिया गया, तो तब से लेके कई सारी बुरी कंडीशन यहां पर देखने को मिलती है कि जहां पर भी ये ड्राई स्टेट बन जाता है वहां पर इलीगल तरीके की चीजें काफी ज्यादा देखने को मिलने लगती हैं। आप लोगों ने नॉर्मली सुना भी होगा, कुछ दिनों पहले तक कई सारे आर्टिकल मैंने डिस्कस भी किए थे, उनमें यह बोला गया था कि हम लोग को जो बैटिंग है, बैटिंग सट्टेबाजी, जैसे सट्टेबाजी करते हैं ना कि मैच कौन जीतेगा कौन हारेगा, पैसे लगाए जाते हैं, तो उसको बोला था हमारे देश में आज के डेट में वो इलीगल है, उसको बोला कि उसको लीगल कर दो। तो लीगल करने का मतलब क्या है, उसके ऊपर टैक्स लगा दो, पैसा कमाओ उससे, उस पैसे को फिर आप लोग यूज कर लो एजुकेशन के लिए, लोगों को पढ़ाई एक तरीके से प्रोवाइड कराने के लिए और हेल्थ की सर्विस प्रोवाइड कराने के लिए। तो उसके ऊपर कई बार ऐसी चीजें देखने को मिलती है। तो कई जगह आप लोगों को देखने को मिलेगा, जैसे जब बोला गया हम लोग को क्रिप्टो करेंसी के बारे में, तो RBI ने बोला क्रिप्टो करेंसी पर बैन लगा देते हैं, पर लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने बोला बैन क्यों लगाना है भाई, उसको रेगुलेट करो ना।
तो जहां पर रेगुलेशन वर्ड आ जाता है तो ये एक तरीके से ज्यादा है, एक ऑप्टिमिस्टिक वर्ड माना जाता है एज कंपेयर टू जो हम लोग बोलते हैं किसी चीज को बैन कर देना। यानी कि एक तो होता है बच्चे को बिल्कुल ये काम बिल्कुल नहीं करने देना, एक होता है बच्चे को उसको बारे में बताना कि बेटा ये सही है और ये गलत है, अब तुम चूज करो तुमको क्या चूज करना है। यानी कि मान लीजिए पेरेंट जो है बीड़ी सिगरेट पी रहे हैं, ठीक है, अब बच्चा देख रहा है, बच्चा बोले कि पापा बीड़ी पीना अच्छा होता है, तो पेरेंट्स अगर ये बोले कि देखो नहीं, अगर एक तो है पीटना स्टार्ट कर दो कि आप बीड़ी नहीं पियोगे, ये करोगे वो करोगे, दूसरा है कि उसको बोलो देखो यार बीड़ी पीने से या सिगरेट पीने से मेरी हेल्थ पर तो ये इंपैक्ट पड़ा है, ठीक है, मेरी हेल्थ में ये दिक्कतें हो गई हैं, अब तुम खुद डिसाइड करो कि तुमको बीड़ी सिगरेट पीना है या फिर नहीं पीना है। तो बोलेंगे पापा आप क्यों पीते हो कि मुझे लत लग गई है और बहुत गलत लत होती है। तो बच्चे को समझाना वो एक तरीका होता है और उसको मारना पीटना वो एक अलग तरीका होता है। तो समझाने के पैटर्न में अगर हम लोग बात करेंगे तो वो ज्यादा सोल्यूशन निकल कर आएगा। तो उसी तरीके से बोला जाता है कि जहां पर एक तरीके से कंप्लीटली बैन कर दिया जाता है वहां पर इलीगल तरीके से फिर ये चीजें बेची जाती हैं। तो वहां पर बैन कर देने का मतलब है कि आप लोग इलीगल तरीकों को और ज्यादा बढ़ाने ना, और जिसकी वजह से फिर सब स्टैंडर्ड की भी दारू जो उनको मिलेगी तो पियेंगे, जिनको लत है देखो वो तो पिएगा, पर लेकिन आप लोग एक तरीके से और ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर देते हैं जब आप लोग जो इंप्लीमेंट करने वाले रूल और रेगुलेशन है उनको थोड़ा और ढीला कर देते हैं। तो अभी अगर रिसेंटली मैं आप लोगों से बात करूं 3.46 लाख जो लोग हैं अभी यहां पर, यानी कि मोटे मोटे तौर पर बोला साढ़े तीन लाख के करीब लोग जो हैं पिछले पांच सालों में यहां पर अभी देखा गया जिनको गिरफ्तार किया गया। और लगभग डेढ़ यहाँ पर बात की जा रही है यहां पर 150 लीटर के करीब यहां पर आज के डेट में कंट्री के अंदर अलग अलग तरीके से यहां पर इंडियन मेड फॉरेन लिकर भी आप लोगों को देखने को मिलेगी। ये अलग अलग टाइम पर पकड़ी गई है, जिसकी वजह से जहां जहां पर बैन था खासकर वहां पर ये चीजें देखने को मिली। तो बोला यार ये जाता है कि हम लोग इनको क्यों नहीं रोक पाते हैं। तो कई सारे मुद्दे आप लोगों को देखने को मिलेंगे, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो आप लोगों को भी बताऊंगा, जिससे डायरेक्ट क्वेश्चन भी आप लोग पूछ लिए जाते हैं। सबसे कई सारी बातें तो आप लोग यहां पर ये देखने को मिलेगी, बैन तो लगा दिया जाता है कंजप्शन के ऊपर, पर लेकिन नियरली अगर देखें यहां पर अगर आप लोग देखें, अगर जैसे कि अगर बैन आप लोग लगा देते हैं तो उसके कई सारे फायदे आप लोगों को देखने को मिलेंगे। जैसे एक पर्टिकुलर घर है, उसमें एक इंसान है दारू पीने वाला, उसको काफी ज्यादा लत लगी हुई है और वो कोई काम भी नहीं करता है, उसकी वाइफ कमाती है और वो पैसा कमा के लेके आती है, और वो इंसान क्या करता है, वो शराब पीता है और शराब पीकर वो इंसान क्या करता है, घर में मार पिटाई करता है, बच्चों की पिटाई करता है और बुरी कंडीशन देखने को मिलती है। तो एक अकेले इंसान की वजह से पूरे घर का माहौल बिगड़ा हुआ है, सबकी हेल्थ खराब है, इसकी बच्चों को एजुकेशन नहीं मिल पा रही है, तो ये दिक्कतें देखने को मिलेगी। तो उसी के चलते नीतीश कुमार साहब के द्वारा जब बिहार के अंदर जब शराब को बैन किया गया तो उनके द्वारा बोला गया इसके बारे में कि अल्कोहल कंजप्शन जो अगर बैन किया गया उसकी वजह से एक फूड की क्वालिटी बढ़ गई, लोगों की अच्छा खाना मिलने लगा, और दूसरा बच्चों की एजुकेशन का लेवल बढ़ गया जहां जहां पर भी इसको बैन किया गया है। पर लेकिन जहां पर डिटेल में ढंग से प्रॉपर बैन है वहां पर तो ये सॉल्यूशन आप लोगों को देखने को मिलेगा, पर लेकिन जहां पर ढंग से बैन नहीं है वहां पर दिक्कतें निकल कर आती है। तो फिर क्या होता है, जहां पर बैन नहीं है यहां पर देखने को मिलता है कि गलत तरीके से दवाइयां, यहां पर दवाइयां बोल रहा हूं बेसिकली, यहाँ पर शराब वगैरह, देखिए शराब भी एक तरीके की दवाई है, अगर उसको ना बिल्कुल ही एक ढक्कन की क्वांटिटी में लिया तो कई बार माना जाता है कि दवाई का भी काम करती है, ठीक है।
तो ये सारी चीजें आप लोगों को देखने को मिलेगी। हर वो चीज जो एक्सेस क्वांटिटी में इंसान लेना स्टार्ट कर देता है वो बेसिकली नुकसान पहुंचाती है। अभी बात करें तो 2021 में ही अगर बात करें तो 60 लोगों की जान जा चुकी है। ये मैं नहीं बता रहा हूं, ये नेशनल क्राइम जो रिकॉर्ड ब्यूरो है वो बता रहा है, जिसको शॉर्ट फॉर्म में आप लोग एनसीआरबी बोलते हैं। और एनसीआरबी जो है यहाँ पर ये क्या करता है, ये इन्हीं सब चीजों के बारे में बताता है। तो national crime of record bureau के द्वारा माने तो इसके द्वारा बताया गया कि डेथ जो हुई है और जो सुसाइड हुई है हमारे देश में, उससे कहीं ज्यादा लोगों ने यहाँ पर शराब पीकर अपनी जान दे दी है। यानी कि आज की डेट में अगर एक्सीडेंट की वजह से किसी की डेथ हो गई सड़क पर या फिर सुसाइड की वजह से किसी ने जान गंवा दी, उससे ज्यादा जान जो है लोगों ने यहां पर बेसिकली गलत तरीके से जो शराब पीकर गंवा दी। तो इससे आप लोग समझ सकते हैं कितना ह्यूज इंपैक्ट यहां पर डाल रहा है। और जब किसी इंसान की डेथ होती है, मान लीजिए घर में कोई अकेला पर्सन है, ठीक है, वो कमाने वाला भी है और उसको ये वाली लत भी लगी है, तो सोचिए फिर आगे कैसे काम चलेगा। तो बच्चे और जो घर में और लोग हैं उनकी बिल्कुल खस्ता हालत हो जाती है। तो इसलिए सोसाइटी पर काफी ह्यूज इंपैक्ट भी डालता है। इसलिए महात्मा गांधी जी ने भी बोला था यहाँ पर कि इन सब चीजों से डिस्टेंस बनाकर रखना है। सेल और कंजप्शन दोनों के ऊपर यहाँ पर बेसिकली ब्लैंकेट बैन लगाना, पर लेकिन एडमिनिस्ट्रेशन क्या कर पाता है, उसको ढंग से इंप्लीमेंट नहीं कर पाता है। तो हमारी कंट्री में अगर बात करूं, इंपॉर्टेंट मुद्दा बन जाएगा, आप लोग इसके बारे में याद रखिएगा। ये पॉइंट काफी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनना थोड़ा इसको, क्योंकि जब आप लोगों को पता है शाहरुख खान के बेटे को पकड़ा गया उस टाइम पर भी आर्टिकल मैंने आप लोगों को बताया था, आर्टिकल 47। तो आर्टिकल 47 इंपॉर्टेंट क्यों है, ये ऐसी चीजों के बारे में हमारे संविधान निर्माता भी जानते थे। तो उन्होंने संविधान बनाते टाइम जब आप लोग बात करेंगे पार्ट 4 के अंदर में यहां पर क्या किया गया, डीपीएसपी रखी है, जिसको बोलते हैं directive principle of state policy. Directive principle मतलब यानी कि जो हमारी गवर्नमेंट है, स्टेट गवर्नमेंट या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट है, उसको डायरेक्शन देंगे कि आप लोगों को कैसे काम करना है, तो उसके प्रिंसिपल है ये। तो इसके अंदर आर्टिकल इनके द्वारा जो दिए गए आर्टिकल 36 से लेकर आर्टिकल 51 तक, ये इन्हीं चीजों के बारे में बात करते हैं कि कैसे आप लोगों को डायरेक्शन देनी है, बेसिकली जो भी स्टेट्स यहां पर है उनको डायरेक्शन देनी है। तो आर्टिकल 47 इसी के बारे में बात करता है कि स्टेट यानी कि जो गवर्नमेंट की रेस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो प्रोहिबिट करे यानी कि रोके अगर कोई ऐसा इंटॉक्सिकेटिंग यानी कि कोई ऐसा गलत तरीके से शराब ड्रग्स वगैरह कोई चल रही है जो कि हेल्थ को नुकसान पहुंचाती है, और इंश्योर करे लोगों की जो फूड सेफ्टी, उनको अच्छा खाना मिलना चाहिए, और फूड रेगुलेटर भी आप लोग यहां पर स्टेब्लिश कर सकते हैं। तो ये रेस्पॉन्सिबिलिटी दे रखी है हमारे संविधान ने भी बेसिकली गवर्नमेंट को कि वो इसको इंप्लीमेंट करके चल सकती है, ठीक है। इंपार्शियलिटी मेंटेन करके रखे, यानी कि लीगल एक्शन रहे अगर कोई अपराधी पाया जाता है, ऐसा नहीं कि छोड़ देना है उसको, बिल्कुल नहीं छोड़ना है, उसकी वजह से अगर किसी की जान जा रही है। ट्रांसपेरेंसी यहां पर मेंटेन रखनी है, रूल ऑफ लॉ यानी कि जो रूल आप लोगों ने बना दिया उसको प्रॉपर वे में आप लोगों को फॉलो कर रहे हैं। फेयरनेस यहां पर आप लोगों को लेकर आनी है अगर कुछ भी इंप्लीमेंट करें। अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए जिसके एरिया में ऐसी हरकतें देखने को मिली। देखिए पुराने टाइम पे अगर आप लोग जाएंगे ना, राजा रजवाड़े जो आ करते थे वो रूल और रेगुलेशन को इतने ताकतवर तरीके से इंप्लीमेंट करते थे। अगर आज के टाइम में मैं आप लोगों को समझाऊं तो क्या करेंगे, मान लीजिए एक पर्टिकुलर एरिया है, ये एक पर्टिकुलर एरिया है, ठीक है, तो ये कॉन्स्टिट्यूएंसी है किसी एरिया में, तो यहां पर कोई मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भी होगा यहाँ पर कोई मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली भी होगा, यहाँ पर कोई आईएएस ऑफिसर भी होगा, यहाँ पर कोई आईपीएस ऑफिसर भी होगा। तो इस तरीके से यहाँ पर वो लेकर चलता था। अगर किसी एरिया में कोई चोरी हो गई, कोई मर्डर हो गया, तो सबसे पहले तो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को पकड़ो, फिर मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली को पकड़ो, फिर उस एरिया में आईएएस को पकड़ो और फिर आईपीएस को पकड़ो। तो समझो अगर यहाँ पर सबको एक तरीके से एक कटघरे में लाकर खड़ा हो जाए, अगर किसी एरिया में चोरी या फिर मर्डर हो जाए, तो क्या आप लोगों को लगता है उस एरिया में चोरी और मर्डर हो जाएगा? बिल्कुल भी नहीं होगा। तो पुराने टाइम पर इसीलिए काफी लार्ज स्केल पर क्रिमिनल एक्टिविटीज को सब एक तरीके से सप्रेस करके रखा जाता था। पर आज के डेट में क्या है, करप्शन और एक तरीके साथ में जो ऑनेस्टी है वो ढंग से देखने को नहीं मिलेगी। तो अगर यहाँ पर एलिमिनेट कर दे करप्शन को और ऑनेस्टी, यानी कि एक तरीके से जो इंसान जो है लगे कि हाँ ये काफी ईमानदार इंसान है, वो अपनी ड्यूटी को ढंग से अगर इंप्लीमेंट करना स्टार्ट कर दे, तो फिर कहीं पर भी ये इलीगल तरीके से जो शराब आ रही है, कोई तो यहाँ पर इलीगल तरीके काम कर रहा होगा, तो यहाँ पर इसको रोका जा सकता है। तो काफी बड़ा मुद्दा है सोसाइटी में आज के डेट में। अगर इसके बारे में आप लोग बात करें तो कोई कंफ्यूजन इसको लेकर आप लोग के माइंड में नहीं होना चाहिए, और अगर क्वेश्चन भी बन जाए तो आप लोग को इसके बारे में मैंने डिटेल में बातें बता दी, ठीक है। तो ये था इंपॉर्टेंट पॉइंट, इसके बारे में आप लोग याद रख सकते हैं। देखिए क्वेश्चन पोस्ट करूंगा टेलीग्राम पर तो आंसर जरूर दीजिएगा, और जिसने फर्स्ट टाइम आंसर लिख रहा है वो एक दूसरे का आंसर रिव्यू भी कीजिएगा। सारी पीडीएफ जो भी आप लोग की बची हुई है वो मैं यहाँ पर प्रोवाइड करा दूंगा, टेलीग्राम पर सारी चीजें इकट्ठी आप लोग को मिल जाती है, ठीक है। तो कोशिश करूंगा आज शाम या फिर कल आप लोगों को सारी पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है। तो थोड़ा सा आप लोग पता है कि दीपावली वगैरह ये सारी चीजें, त्योहार वगैरह, तो उसकी वजह से थोड़ा सा इधर उधर चीजें हो जाती हैं, क्योंकि ट्रैवल भी करना पड़ता है बीच में और कई सारी चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलती है। पर कोशिश मैंने ये की है कि कुछ भी हो, चाहे कहीं पे भी रहूँ यार, मैं लेक्चर आप लोगों के मिलते रहने चाहिए। तो ये एक पूरी कोशिश रही है जिसमें आप लोगों का एक भी लेक्चर मिस नहीं हुआ है, चाहे वो नैनो मैगजीन हो और चाहे वो the Hindu newspaper हो, ठीक है। तो उसकी कंसिस्टेंसी मेंटेन रखना थोड़ा सा टफ पड़ जाता है। जहाँ पर मैं नॉर्मली अपने लेक्चर बनाता हूँ, ठीक है, तो वहाँ पर तो सारी फैसिलिटी रहती है सब चीज़ें, पर थोड़ा सा जब भी अपनी मतलब अपने लोकल एरिया में जाता हूँ तो वहाँ पर दिक्कत है, आप लोग को पता है, थोड़ा बहुत इंटरनेट का इशू बन गया, ठीक है, और भी थोड़ा बहुत कई सारे इशू हो जाते हैं, तो उसकी वजह से कभी कभी हल्का सा आप लोग को दिक्कतें देखने को मिलती है। तो इसी की वजह से सारी पीडीएफ मैं आप लोग को प्रोवाइड करा दूंगा कल शाम तक, तो पर, पर, कल शाम तक तो प्रॉमिस है कि पूरा प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। तो इसके बारे में आप लोग थोड़ा सा तब तक अपना वेट कर लीजिए हल्का सा, ओके। आइए अब आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल जो यहाँ पर बात कर रहे हैं, ये बेसिकली बात कर रहे हैं कि हमारी कंट्री के अंदर जो क्लाइमेट को लेकर लो है वो ढंग के नहीं है, इसलिए हमारे देश में अब तक भी चीजों को ढंग से इंप्लीमेंट नहीं किया गया। आखिर ये क्यों बोला गया? तो कई तो प्रीलिम्स के क्वेश्चन आप लोगों से यहाँ पर बन जाएंगे, जैसे कि अभी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी कौन सी देखने को मिली, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 26 यहाँ पर देखने को मिल रही है, जो कि इकतीस से स्टार्ट हुई थी और बारह तक चलने वाली अभी चल रही है। तो United Nation climate change conference इसको बोलते हैं। तो ये छब्बीसवीं जो कॉन्फ्रेंस हो रही है कहां पर हो रही है? ये ग्लासगो में हो रही है। ये कहां पर है? स्कॉटलैंड में। और स्कॉटलैंड कहां पर है? ये है यूके के अंदर में। तो यहाँ पर अभी जब ये कॉन्फ्रेंस हो रही थी तो हमारी कंट्री के प्राइम मिनिस्टर साहब के द्वारा कई सारे टारगेट लगा दिए, जिसके चलते काफी ज्यादा ये न्यूज में भी आ गया। तो यहाँ पर एक याद रखिएगा, इसको बोला गया बेसिकली पंच मेरिट, ठीक है। तो यहाँ पर पांच सोल्यूशन यहाँ पर बेसिकली बताए गए प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब के द्वारा, ये फर्स्ट नवंबर को ग्लासगो के अंदर। ये पांच सोल्यूशन क्या है ये आप लोगों को जरूर पता होना चाहिए, इनके बारे में ध्यान से सुनिएगा।
इनको कई बार डायरेक्ट भी क्वेश्चन देकर पूछ लेंगे कि चार दे देंगे आप लोगों को, बेसिकली तीन दे देंगे अलग, बोलेंगे कौन सा नहीं है, ठीक है, या फिर दूसरे तीन ऑप्शन रहेंगे और चौथा रहेगा, इनमें बोलेंगे बताइए कौन सा है। तो इस तरीके से आप लोगों से पूछा जा सकता है। सबसे पहले तो ये बोला है कि हम लोग को नॉन फॉसिल एनर्जी जो कैपेसिटी है, तो यानी कि एक तरीके से नॉन फॉसिल का मतलब क्या होता है, रिन्यूएबल एनर्जी, जैसे कि विंड एनर्जी हो गया, सोलर एनर्जी हो गया, ठीक है। तो यहां पर बोला गया पहले हमारा टारगेट क्या था, हमारा था 450 गीगावाट का था 2030 तक का, पर लेकिन अभी इसमें 50 और ऐड कर दिया और 500 गीगावाट का हो गया 2030 तक का। तो पहले तो ये चेंज किया गया यहां पर, इंपॉर्टेंट याद रखिएगा। दूसरा बोला गया यहां पर फुलफिल किया जाएगा 50% जो एनर्जी रिक्वायरमेंट है वाया रिन्यूएबल एनर्जी 2030 तक का। यानी कि मान लीजिए हमारे देश में आज की डेट में अगर बात करें तो ये कर, बोल सकते हैं आप लोग, मान लीजिए 2000 गीगावाट की रिक्वायरमेंट है अगर देश के अंदर में अगर मान ले तो, ठीक है, तो 2000 में से 1000 गीगावाट जो है हम लोग रिन्यूएबल एनर्जी से निकाल कर लेकर आएंगे, इस तरीके से बोला गया। यानी कि 50% अपनी जो एनर्जी है वो रिन्यूएबल एनर्जी से आने वाली है, ठीक है। रिड्यूस करेंगे 1 बिलियन कार्बन एमिशन, कार्बन एमिशन जो भी होता है उसको रिड्यूस करेंगे। और रिड्यूस करने के तरीके क्या हो सकते हैं, देखिए एक तो आप लोग क्या कर सकते हैं, जो भी कोयला यूज कर रहे हैं उसको नया यूज करके आप लोग सोलर एनर्जी यूज करना स्टार्ट कर दो, ठीक है। एक तरीके से कार्बन सिंकिंग का भी यूज कर सकते हैं, यानी कि एक तरीके से जो इन्वायरमेंट है उसमें से सोखना चीजों को, तो वो भी एक तरीका होता है। तो कई सारे तरीके होते हैं। रिड्यूस करना कार्बन की जो इंटेंसिटी होती है बिलो 45% बाई 2030 तक का, तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। इंटेंसिटी को रिड्यूस करने की बात की जा रही है, जितनी हाई इंटेंसिटी से चीजें हो रही हैं उसको रिड्यूस करना, तो 45% तक उसको रिड्यूस करने की बात की जा रही है। और एक और सबसे इंपॉर्टेंट जो कि काफी ज्यादा न्यूज में आ गया कि नेट जीरो पर हम लोग लेकर आएंगे अपने देश को। नेट जीरो का मतलब क्या है, नेट जीरो का मतलब यह कि जितना कार्बन हम लोग प्रोड्यूस करेंगे उतना ही कार्बन हम लोग कंज्यूम करेंगे, यानी कि जितने पेड़ हम लोग काटेंगे उतने ही पेड़ हम लोग लगाएंगे, यानी कि डिफोरेस्टेशन जितना करेंगे उतना ही ज्यादा एफोरेस्टेशन करेंगे 2070 तक का। ये भी एक टारगेट आप लोग को यहां पर देखने को मिलेगा। तो ये पांच मुद्दे बेसिकली यहां पर बताए गए, ठीक है। आप लोगों ने पंचशील का सिद्धांत सुना है, पंचशील आप लोगों को यह बताना है पंचशील का सिद्धांत कहां से निकाल कर लेकर आया गया था, याद है आप लोगों को? चलिए मैं बताता हूं, ये नेम से निकाल कर ले गया था, इसको बोलते हैं नॉन अलाइंग मूवमेंट। पांचों के पांचों सिद्धांत जब भी इंटरनेशनल रिलेशन में बात आती है आप लोगों को कई बार उनके बारे में देखने को मिलता है, ठीक है। कई बार मैं बता चुका हूं पास्ट में इनको, कभी फिर टाइम मिलेगा फिर बताऊंगा, तब तक आप लोग सर्च कीजिए और पांचों के पांचों सिद्धांत कमेंट बॉक्स में लिखकर देखना, ठीक है। तो आप लोग लंबे समय तक चीजों को याद भी रख पाओगे। एक और इंपॉर्टेंट बात, मॉर्निंग में आप लोग टारगेट सेट किया कीजिए कि क्या क्या आप लोग को आज अचीव करने हैं और शाम तक उसको कोशिश क्या कीजिए अचीव करने की। और मैंने दो चीजें आप लोगों को बताई है, मॉर्निंग में अगर इस वीडियो के नीचे टारगेट लिखेंगे और शाम को फिर आप लोग जब अचीव कर लेंगे तो आप लोग टारगेट लिखना नैनो वाली वैक्सीन के नीचे, तो आप लोग देखेंगे कितना आप लोगों ने अचीव किया है। पब्लिकली उसको लिखेंगे तो लंबे समय तक आप लोग याद रख पाएंगे, इसको भी आप लोग इंप्लीमेंट करके चल सकते हैं, ठीक है। तो इससे रेगुलरली आप लोग अपने आप को एक कनेक्टेड जोन में पाएंगे। अभी आगे बात करते हैं तो ग्लासगो में क्या हुआ, यहाँ पर यहां पर यह बोला गया कि यार देखो हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग आते हैं मिलते हैं और चले जाते हैं, पर लेकिन हम लोग चीजों को इंप्लीमेंट नहीं करते हैं। तो प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन करने की बात की जा रही है पेरिस अकॉर्ड की, यानी कि जो पेरिस में हम लोग मिले थे फ्रांस के अंदर में 2015 में, उसमें हम लोगों ने पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट जो साइन किया था उसको प्रैक्टिकल तरीके से इंप्लीमेंट करो, ना कि ऐसा कि बस किताबें पढ़े जा रहे हैं तैरने से रिलेटेड कि तैरना सीखना है तैरना सीखना है, जब पानी में जाकर कूदे तो डूब गए क्योंकि प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट नहीं किया था। तो प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करके देखो उसको, ये बातें बोली जा रही है। कोविड नाइन्टीन के बारे में बात करें, नेचुरल डिजास्टर के बारे में बात करें, क्लाइमेट चेंज के बारे में बात करें, तो ये काफी बड़े मुद्दे हैं फिलहाल इनको जिनको टैकल करना है। फिलहाल बायोलॉजिकल या फिर इन्वायरमेंटल स्ट्रेस आप लोगों को देखने को मिल रहा है। हमारी कंट्री के जो मिनिस्टर है, इन्वायरमेंट मिनिस्टर जिनका नाम है भूपेंद्र यादव साहब, उनके द्वारा भी बोला गया कि यार जो अमीर कंट्री ने पैसे देने की बात की ना कि हंड्रेड बिलियन हम लोग देंगे जो डेवलपिंग कंट्री को, जो डेवलप्ड कंट्री ने बोला है, डेवलप्ड कौन होता है? जो अमीर होता है। डेवलपिंग कौन होता है? जो अभी अमीर की कैटेगरी में आने वाले हैं, प्रोग्रेस पर हैं, ठीक है, तो उनको बोला जाता है। तो डेवलप्ड कंट्री अमीर कंट्री को गरीब कंट्री को पैसे देना चाहिए ताकि टेक्नोलॉजी वगैरह को इंप्लीमेंट किया जा सके, क्योंकि उनके पास में पैसे की कमी होती है, ठीक है। तो इसी के चलते इसको इंप्लीमेंट करने की बात की जा रही है, क्योंकि बिना बेसिक रिवेन्यू के कुछ भी आप लोग नहीं कर सकते, तो पैसा रिक्वायरमेंट है तो उसको आप लोग को देना ही पड़ेगा, तभी हम लोग काम कर पाएंगे, ऐसा बोलना है। एनर्जी पाथवे के बारे में अगर बात करें तो हम लोग क्लाइमेट हैजार्ड्स के बारे में आप लोग बात करते हैं, तो ये एक काफी बड़ा क्वेश्चन है, ठीक है। नेचुरल बेस्ड सोल्यूशन हम लोग निकाल सकते हैं, ठीक है। जिस तरीके से नहीं आप लोगों ने पुराने टाइम पर देखा था, बुद्धिज्म जब फॉलो किया जाता था तो बोलते थे कि हर एक जो भी चीज आप लोगों के पास में उसको लास्ट एक्सटेंट तक आप लोग उसको यूज करो। जैसे कि जैसे कि घर में कुर्ता हो गया, ठीक है, कुर्ते का आगे चलकर थैला बना लिया, थैले से आगे चलकर कुछ और साफ करने का कोई कपड़ा बना लिया, तो इस तरीके से उसको लास्ट तक यूज करना है। तो वो सारी चीजें आप लोगों को करनी पड़ेगी, एक नेचुरल सोल्यूशन आप लोगों को लेकर आना पड़ेगा, ठीक है। इसी के साथ में नेशनल अकाउंटेबिलिटी आप लोगों को बनाकर रखनी पड़ेगी, तो ये काफी ज्यादा जरूरी है। क्लाइमेट लॉ जो ऑलरेडी हमारी कंट्री में है तो उनको आप लोगों को ढंग से लेकर चलना पड़ेगा, क्योंकि बात करें तो जैसे कि क्लाइमेट जस्टिस के बारे में बात करें, कार्बन स्पेस के बारे में बात करें, या फिर इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन के बारे में बात करें, तो कई सारे ऐसी चीजें आप लोगों को देखने को मिलेगी जिसके लिए हम लोग उनको ढंग से इंप्लीमेंट नहीं कर पा रहे हैं। तो क्या क्या चीजें हमारी कंट्री में, पहले आप लोग ये समझिए, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, थोड़ा सा आप लोगों से इंटरव्यू में ऐसे क्वेश्चन पूछ ले जाते हैं कई बार, ठीक है। बोला जा रहा है कि हमारी कंट्री में जो लॉ है उसके बारे में अगर बात करें, इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन लॉ है, कई बार इनको मैच करने के लिए भी आता है ये डेट, ये याद रखना, ठीक है। इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन लॉ कब आया था? ये 1986 में आया था। ये स्टेट पीसीएस के अंदर क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं कई बार। Air prevention and the control pollution के बारे में बात करें तो 1981 में आया था यहाँ पर ये। वाटर जो prevention and control of pollution के बारे में बात करें तो यहाँ पर 1974 में, यानी कि सबसे पहले पानी को हम लोगों ने बात की थी सेव करने, पानी के बाद में फिर हम लोग हवा पर आ गए थे और फिर अब लोग इन्वायरमेंट पर आ गए थे, ऐसे याद रख लेना कम से कम, ठीक है। तो बोला यह जा रहा है कि इन्वायरमेंट को क्लाइमेट के बारे में आप लोग बात करते हैं, ये एग्जैक्टली वाटर और ओनली एयर से रिलेटेड नहीं है कि बस आप लोग वाटर और एयर को पोल्यूशन होने से बचा लो तो आप लोग क्लाइमेट चेंज को बचा लोगे। आज की डेट में अगर बात करें यहाँ पर तो आप लोग देखते हैं कि इंपैक्ट क्या है साइक्लोन का, ये भी हम लोग यहाँ पर कवर करके चल सकते हैं, जो कि हम लोग कवर नहीं करते हैं। इन्वायरमेंट क्लाइमेट जो वायलेशन के जो रूल आप लोग को देखने को मिलते हैं उसमें अगर हम लोग बात करें हमारी कंट्री का इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट है, सबसे बड़ी बात यहाँ पर एक और देखने को मिलती है, ये ऐसा एक्ट नहीं है कि इसके अंदर कुछ गड़बड़ हो जाए तो इंसान ने मान लीजिए इसको फॉलो नहीं किया तो उसको सजा मिलेगी, सजा इसके अंदर नहीं मिलेगी। अगर सजा देनी है तो आप लोगों को कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर के अंदर जाना पड़ेगा, यानी कि एक तरीके से ये तो वही बात होगी जैसे नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन हो गया, ठीक है। तो नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन क्या करेगा, उसके हाथ में पावर ही नहीं दे रखी है, वो बस रिकमेंडेशन इन नेचर का, यानी कि रिकमेंडेशन दे सकता है कि भाई साहब ये कर लो। ऐसे आप लोग देखते हैं हमारी कंट्री में अगर बात करें आज की डेट में फाइनेंस कमीशन स्टेब्लिश किया जाता है, ठीक है। तो फाइनेंस कमीशन का मेन काम क्या होता है, ये कौन से आर्टिकल के अंदर आता है, तो आर्टिकल 280 के अंदर आता है। तो क्या करता है, वो रिकमेंडेटरी नेचर का होता है कि बस रिकमेंडेशन दे देता है कि यार इनको इंप्लीमेंट कर लेना। अब गवर्नमेंट इंप्लीमेंट करे या ना करे उसके ऊपर तो गवर्नमेंट देखेगा, उसको कोई कुछ बोल ही नहीं सकता है। तो इसीलिए बोला जाता है कि रिकमेंडेटरी नेचर की चीजें जो है वो थोड़ा सा प्रॉब्लम क्रिएट कर देती हैं। तो यहां पर लो तो है ये, इसके अंदर कोई अगर गुनाह कर दिया है तो उसकी गुनाह की सजा मिलेगी दूसरे लो के तहत। तो बोला जाता है कि यहां पर जो लो है मेन इन्वायरमेंट से रिलेटेड उसको सबऑर्डिनेट बना दिया गया यहां पर जो कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर के, यानी कि मेन था ये जिसके अंदर ये गुनाह किया गया और सजा मिल रही है इसकी वजह से। तो इसलिए आप लोग पहले तो यही चेंज करना पड़ेगा, उसी लो के अंदर आप लोग सजा दो, ठीक है। इसी के चलते आप लोगों को देखना पड़ेगा कि क्लाइमेट जो भी यहां पर अगर बात करें उसको इंटीग्रेट करना पड़ेगा एक्शन को, कि कैसे एडेप्शन करना है, कैसे मिटिगेशन करना है। एडेप्शन मतलब कैसे कि आप लोग उसको अनुकूल बना सकते हैं और कैसे आप लोग उसका जो दिक्कतें हो रही है उसको कम कर सकते हैं, ठीक है। तो कैसे मॉनिटर कर सकते हैं जो प्रोग्रेस चल रही है। तो कॉम्प्रिहेंसिव क्लाइमेट एक्शन आप लोगों को लाना पड़ेगा, नोस्ट जस्ट नोट जस्ट टेक्नोलॉजी के पॉइंट ऑफ से कि हाँ हम लोग को ये टेक्नोलॉजी का इंप्लीमेंट करना है, आप लोग को इकोसिस्टम नेचुरल हजार्ड्स को कैसे रिड्यूस करना है और कार्बन सिंक को कैसे लेकर चलना है, इन मुद्दों के ऊपर भी आप लोग को बात करनी पड़ेगी, ठीक है। तो ये बेसिकली बोलने की कोशिश की गई है। एक और इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर, अभी हमारी कंट्री का जो टारगेट है, ये क्वेश्चन आप लोगों से कई जगह पूछा जा सकता है कि ग्लासगो में जो मीटिंग हुई हमारे द्वारा क्या नया टारगेट रखा गया। तो 2030 तक का हमारा टारगेट हो गया 500 गीगावाट तक का, तो ये रखा गया यहाँ पर। पर लेकिन मुद्दा अब यहाँ पर यह भी है, मान लीजिए हम लोग कहीं पर जैसे कि तार बिछा रहे हैं, खंबे लगा रहे हैं, ठीक है, तो वहां पर क्या होता है कई बार कई सारे जैसे इंडियन जो बस्टर्ड है यहाँ पर उनकी जान चली जाती है, ठीक है। अब यहाँ पर यह भी देखना पड़ेगा, मान लीजिए हम लोग कहीं पर ऐसा है कि एक ऐसा एरिया खुला एरिया है और वहां पर हम लोगों ने सोलर पैनल लगा दिया, उसको कनेक्ट भी करने के लिए हम लोग को तार बिछाने पड़ेंगे, तो भी चीजें हम लोग को देखने को मिलेगी। चाहे आप लोग रिन्यूएबल लगाओ चाहे नॉन रिन्यूएबल लगाओ, आप लोग यहाँ पर ये देखेंगे उस एरिया में अगर कोई ऐसा जो प्राणी रहता है जो कि इससे नुकसान पहुंचाता है तो उसको कैसे आप लोग को टैकल करके चलना है। तो इनको सब चीजों को देखने के लिए कमीशन आप लोग को बनाना चाहिए। तो कमीशन के मुद्दे पर क्या बोला है, एक कमीशन होना चाहिए जिसको बोला गया है कि the commission on climate change. तो ये कमीशन क्या करेगा, काउंसिल और कमीशन में क्या डिफरेंस है, मैंने अभी दो तीन दिन पहले आप लोगों को बताया था, नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए। अगर बात करें, और हाँ इसके ऊपर एक वीडियो भी है, difference between council and commission, search कर लीजिएगा बाय वीर, तो उस वीडियो को भी आप लोग देख सकते हैं। तो बोला गया है कि इसको आप लोग एक तरीके से पावर दीजिए। दूसरा, क्वाजाई जुडिशियल बॉडी आप लोग रखिए। क्वाजाई का मतलब क्या होता है कि एडमिनिस्ट्रेटिव और जुडिशरी दोनों की पावर उसके अंदर होनी चाहिए, तो ये आप लोग करना पड़ेगा। टेक्निकल कमेटी यहां पर है जो कि टेक्निकल चीजों को देखें, और वेरियस जो प्राइवेट और जो यहां पर पब्लिक एजेंसी है वो भी यहां पर इन इश्यूज के ऊपर मिलकर बात करें, तो ऐसे मुद्दों को आप लोगों को लेकर चलना पड़ेगा, तभी आप लोग इन चीजों का सोल्यूशन निकाल पाएंगे। तो ये कई सारे मुद्दे यहां पर बताए गए। एक और इंपॉर्टेंट बात यहां पर बोली गई नेक्स्ट इनके द्वारा बोला गया कि अगर आज की डेट में आप लोग बात करते हैं तो लाइबिलिटी होनी चाहिए कि कौन पर्टिकुलर पर्सन है, ठीक है, और अकाउंटेबिलिटी आप लोग को होनी चाहिए यहां पर, तब जाकर चीजें सुधर पाएंगी। ऐसा नहीं कि काम किया किसी ने और बोल रहे हैं तो उसके हिस्से में आता है, उसके हिस्से में आता है। कई बार पुलिस करती है ना ऐसा कि ये क्राइम हमारे एरिया में नहीं हुआ भाई साहब, ये तो उसके एरिया में हुआ, बाउंड्री पर अगर हो गया तो छोड़कर चले जाएंगे। अरे जिसका हुआ उसका हुआ होगा, पहले देखो तो सही कि गलत क्या हुआ उसको सही कर लेते हैं, पर लेकिन ऐसा देखने को नहीं मिलता है, ठीक है।
तो इसका मतलब यह है कि हम लोग कहीं ना कहीं लीगली इन्फोर्स करना चाहिए नेशनल क्लाइमेट जो क्लाइमेट चेंज प्लान है उसको, ताकि चीजों को ढंग से इंप्लीमेंट किया जा सके। इसी के चलते अगर बात करें नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, जिसको आप लोग एनजीटी बोलते हैं, ठीक है, एनजीटी के ऊपर भी कई सारे क्वेश्चन अभी रिसेंटली पूछे जा रहे हैं क्योंकि बहुत ज्यादा न्यूज में हमारा देश जो है यहाँ पर वर्ल्ड में तीसरे नंबर पर देश है जिसके द्वारा एनजीटी इंप्लीमेंट किया गया। और संविधान में याद रखना जो एनजीटी है, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल है, इसको हम लोग कहां से निकाल कर लेकर आते हैं, तो याद रखना पार्ट थर्ड में फंडामेंटल राइट के अंदर जब आप लोग जाएंगे तो आर्टिकल 12 से लेकर आर्टिकल 35 तक आप लोगों को फंडामेंटल राइट देखने को मिलते हैं। इसके अंदर आर्टिकल 21 है वो बात करता है राइट टू लाइफ के बारे में, तो उससे बोला गया कि राइट टू लाइफ का मतलब राइट टू एक क्लीन एंड फेयर एक अच्छा एनवायरनमेंट होना चाहिए, तो वहां से इसको निकाल कर लेकर आया गया। अगर कल को जैसे कि उत्तराखंड में त्रासदी आई, ठीक है, या फिर कहीं पर कोई इस तरीके की बाढ़ आ गई, तो कई बार क्या बोलते हैं उसको एक्ट ऑफ गॉड बोल देते हैं। एक्ट ऑफ गॉड क्या बोला, मतलब मतलब कहने का यह कि बांध था, आप लोगों ने बांध छोड़ दिया, उसमें लोग बह गए, एक्ट ऑफ गॉड हो गया। एक्ट ऑफ गॉड कहां से हो गया कि भगवान ने किया ये सारा काम? नहीं यार, ये तो आप लोगों ने किया, आप लोगों को पता ही नहीं था कि यहाँ पर बारिश होने वाली है क्या है। आप लोग बोलते हैं कि सारी चीजें हम लोग को पता है आज के डेट में, सारे इंस्ट्रूमेंट आप लोगों के पास में, तो आप लोग ये भी पता होगा कि जब बारिश होती है तो उससे पहले आप लोगों को बांध को खाली करना होता है थोड़ा, ताकि कल को बारिश हो तो बांध में पानी भर जाए तो बाढ़ ना आए। पर लेकिन वो आप लोग नहीं करते हैं क्योंकि आप लोगों को पता ही नहीं रहता एग्जैक्टली कितनी बारिश होने वाली है, आप लोग ढंग से चीजों को काउंट ही नहीं कर पाते हैं, तो इसलिए कई बार बांध को पहले से ही भरे रखते हैं, पता चला बारिश कम हो गई तो बांध खाली रहेगा तो दूसरी चीजों का काम नहीं कर पाएंगे। तो ये कई सारे साइंटिफिक एक तरीके से आप लोगों को दिक्कतें देखने को मिलेगी हमारे देश में, जो कि प्रॉब्लम क्रिएट करती हुई नजर आती है। अभी अलकनंदा जो हाइड्रो पावर कंपनी थी उसके ऊपर यहाँ पर 9 करोड़ का इनके ऊपर बैन लगाया गया, उसके द्वारा बोला गया एक्ट ऑफ गॉड था। एक्ट ऑफ गॉड कहां से हो गया, हरकतें तुम कर रहे हो, एक्ट ऑफ गॉड का नाम देकर छोड़ दे रहे हो, तो ये गलत बात है। तो कमीशन जो है वो यहाँ पर प्रिवेंट करेगा ऐसा कोई भी अगर नेग्लिजेंस देखने को मिल रही है, कोई ऐसी चीजें देखने को मिल रही है, और फिक्स करेगा अकाउंटेबिलिटी अगर कोई कंडीशन निकल कर आती है। तो ये जरूरी है कि आप लोग इस तरीके के कमीशन भी बना के लेके आओ, यानी कि हमारी कंट्री में जो कायदे और कानून है उनको ढंग से इंप्लीमेंट किया जाए, और जो कायदे कानून में जो भी गैप देखने को मिल रहा है उनको ढंग से भरा जाए, और उसको गैप को भरने के लिए भी इनके द्वारा कमीशन को इंप्लीमेंट करने की बात की गई है। तो ये सोल्यूशन दिए गए इनके द्वारा कि आप लोग इनको सोल्यूशन बेसिकली इंप्लीमेंट कर सकते हैं। तो अगर इंटरव्यू में आप लोगों के अंदर कोई क्वेश्चन, आप लोगों से इंटरव्यू के अंदर कोई क्वेश्चन पूछे तो यहां से आप लोग एक आंसर निकाल कर ला सकते हैं, ठीक है। तो प्यारा था ये आर्टिकल, काफी इंटरेस्टिंग था, तो चीजें कुछ नहीं जानने को मिली होंगी आप लोगों को। ओके, आइए अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है जो आर्टिकल यहाँ पर निकल कर आ रहा है, और सैटरडे को आर्टिकल आप लोगों को पता है कम होते हैं थोड़ा सा, तो ये, ये आर्टिकल आप लोगों को थोड़े कम देखने को मिल रहे हैं। एक आर्टिकल रहेगा आप लोगों का, वो है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के बारे में, ठीक है। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की अभी एक मीटिंग देखने को मिली, उसके बारे में ये आर्टिकल है, ठीक है। तो वो बेसिकली उसको मैं आर्टिकल को कल डिस्कस करूंगा डिटेल में काफी, क्योंकि मुझे लगा कि उस आर्टिकल के साथ में मैं वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की पूरा प्रोसीजर और वर्किंग भी आप लोगों को बता दूंगा, तो उसको मैं डिटेल में डिस्कस कर लूंगा, ठीक है, ताकि आप लोगों के माइंड में उसको लेकर कोई कंफ्यूजन हो तो आर्टिकल भी रहेगा और वो भी रहेगा, तो सारी चीजें आप लोगों की क्लियर हो जाएगी। संडे का डिस्कशन काफी इंपॉर्टेंट रहता है, जो भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल बच जाते हैं या फिर जो भी मुझे लगता है एक्स्ट्रा चीजें मुझे पढ़ानी है तो संडे में हम लोग वो कवर कर लेते हैं। तो संडे का डिस्कशन आप लोगों को नहीं छोड़ना होता है, ठीक है, उसको जरूर कंटिन्यू रखा कीजिए आप लोग, काफी इंपॉर्टेंट आप लोगों को हो जाता है वो। आगे बढ़ते हैं।
अभी ये आर्टिकल न्यूज में क्या है, क्योंकि आप लोगों को पता है कोविड नाइन्टीन ने पूरी दुनिया में त्राहिमाम मचाया, तो उसके चलते अलग अलग देशों में अलग अलग तरीके से दवाइयों को बनाना स्टार्ट किया। तो हमारा देश भी इस रेस में चल रहा था। तो हमारा देश जो इस रेस में चला था दवाई बनाने के, तो हमारे देश की जो दवाई है कोवैक्सीन, ठीक है, जो कि यहाँ पर भारत बायोटेक के द्वारा बनाई जा रही है, उसको अभी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा अप्रूवल दे दिया गया है इस दवाई को, ठीक है। तो ये जो दवाई है अब दुनिया के लिए अवेलेबल रहेगी, यहाँ पर अपने देश में तो हम लोग यूज करेंगे, ग्लोबल सप्लाई भी यहाँ पर कर पाएंगे कोवैक्स के तहत। अब ये कोवैक्स क्या है, ऐसे क्वेश्चन आप लोगों से कई बार बन जाते हैं। पहले आप लोग यहाँ पर इसको कोवैक्स को समझने से पहले एक पर्टिकुलर गावी अलायंस के बारे में आप लोग समझिए। गावी और या फिर वैक्सीन अलायंस भी इसको बोलते हैं। ये एक ऐसी अलायंस है जो कि लगभग 2000 में क्रिएट की गई थी और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि ग्लोबल वैक्सीन अलायंस के बारे में बात करती है। यानी कि एक साइड में है अमेरिका, एक साइड में है जापान, एक साइड में है साउथ कोरिया और एक साइड में अफ्रीका के अंदर जाएंगे तो आप लोगों को देखने को मिलेंगे, जैसे सूडान हो गया, साउथ सूडान हो गया, ठीक है, माली हो गया, ठीक है, नाइजीरिया हो गया, नाइजर हो गया। तो ये ऐसी ऐसी कंट्री आप लोगों को देखने को मिलेगी जो कि काफी गरीब है और एक साइड में काफी अमीर कंट्री है। अब अमीर कंट्री तो जरा सी देर में साइंटिफिक तरीके से अपना दवाई लगाकर दवाई बनाकर बैठ जाएंगे, ठीक है, अपनी सारी जनता को दवाई प्रोवाइड करा देंगे। पर उन लोगों का क्या जिनके बस की जो एक टाइम का खाना खरीदना भी नहीं है, क्या वो दवाई खरीद पाएंगे? तो ये अलायंस इसीलिए बनाया गया कि यार जिनके पास में रिसोर्सेज नहीं है वहां पर मिलकर पब्लिक और प्राइवेट मिलकर काम करेंगे और उनको दवाई प्रोवाइड कराएंगे जिनके पास में दवाई नहीं पहुंचाती है। तो वर्ल्ड की पुअरेस्ट जो है, वर्ल्ड की सबसे गरीब कंट्री है, गरीब देश है, उनको हम लोग दवाई प्रोवाइड कराएंगे। तो इसके चलते World Health Organization, UNICEF, World Bank और Bill and Melinda Gates Foundation, ठीक है, तो ये सारी ऑर्गेनाइजेशन मिलकर काम करती है उनको दवाई प्रोवाइड कराने के लिए और इसको आगे लेकर चला जाता है। अगर 2019 के बारे में मैं आप लोगों से बात करूं तो गावी बोर्ड के द्वारा अप्रूव किया गया कि न्यू फाइव ईयर स्ट्रेटजी लाई गई इनके यहां पर, जिसको गावी 5.0 बोला गया। बोला गया नो वन, एक तरीके से बोला गया यहां पर leave no one behind with immunization, यानी कि ये बोला गया किसी को भी आप लोगों को पीछे नहीं छोड़ना है, सबको इम्यूनाइज करना है ताकि अच्छे से हम लोग सबको वैक्सीन प्रोवाइड करा सकें। तो ये गावी अलायंस का काम यहां पर निकल कर आया। अब इसी का जो स्टैंडर्ड वर्जन है उसको बोला गया कोवैक्स। कोवैक्स बेसिकली क्या है यहां पर, ये ये एक तरीके से कोविड नाइनटीन की वैक्सीन लोगों को प्रोवाइड कराने के लिए इसको स्टार्ट किया गया ताकि लोगों को उनको दवाई प्रोवाइड कराया जा सके जिनके पास में रिसोर्सेज नहीं है। तो ये पर्टिकुलर कोविड नाइनटीन के लिए इसको स्टार्ट किया गया कि दो बिलियन डोज दिए जाएंगे लगभग दो हज़ार इक्कीस के एंड तक का। और यहां पर बोला गया सबसे पहले आप लोगों को फोकस देना है कि वनरेबल सेक्शन कौन सा है जो कि काफी ज्यादा दिक्कत में है, और दूसरा जो हेल्थ केयर वर्कर है उनके ऊपर फोकस देकर चलना है। तो ये जो जो यहाँ पर ये लेकर चला जाता है, ये भी यहाँ पर किसका प्रोग्राम है, तो गावी का ही प्रोग्राम है। तो गावी के द्वारा मिलकर कोएलिशन ऑफ एपिडेमिक जो प्रिपेयर्डनेस इनोवेशन, ये मिलकर काम कर रहे हैं वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा ताकि पार्टनरशिप की जा सके दवाई को बनाने में। देखिए एक तो होता है दवाई प्रोवाइड कराना, तो गावी अलायंस क्या करता है, दवाई को प्रोवाइड करा रहा है, पर लेकिन यहाँ पर ये बोला कि दवाई तो प्रोवाइड तब कराओगे ना जब आप लोगों के पास में दवाई होगी। अभी कोविड नाइनटीन की दवाई थी नहीं, तो उसको मैन्युफैक्चर करने के लिए भी यहाँ पर इनके द्वारा सपोर्ट प्रोवाइड कराया गया। तो कोवैक्स फैसिलिटी क्या थी यहाँ पर, तो कैसे मॉनिटर करना है और कैसे मैन्युफैक्चर करना है, उसके ऊपर कैसे लोगों तक पहुंचाना है, कैसे इनोवेशन करना है, तो ये सारे मुद्दे इनके द्वारा बेसिकली अपने कंट्रोल में लिए गए। तो जो जो यहाँ पर इस एरिया में काम कर रहा है उनको इनके द्वारा सपोर्ट प्रोवाइड कराया गया, तो उसकी वजह से ये काफी ज्यादा न्यूज में था। तो कोवैक्स फैसिलिटी क्या है या फिर गावी अलायंस क्या है, डायरेक्ट प्रीलिम्स या फिर ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में बन जाएगा। किसी भी एग्जाम में तो आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जाए तो कंफ्यूज आप लोगों को नहीं होना है।
एक और छोटी सी बात, coalition for epidemic preparedness innovation के बारे में अगर बात करते हैं, जिसको सीईपीआई बोला गया है, तो ग्लोबल पार्टनरशिप यहाँ पर ये लॉन्च की गई थी 2017 में, ठीक है, ताकि वैक्सीन लोगों को प्रोवाइड करा सके कोई एपिडेमिक अगर आता है, ठीक है। तो सीईपीआई का यहाँ पर है, ये दावोस स्विट्जरलैंड के अंदर है। तो यहाँ पर इसके अंदर जो गवर्नमेंट ऑफ नॉर्वे और India, Bill and Melinda Gates Foundation, Wellcome Trust और वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, ये मिलकर यहाँ पर काम करते हैं। तो यानी कि अलग अलग तरीके के अलायंस बना रखे हैं ताकि चीजों को ढंग से इंप्लीमेंट किया जा सके। तो उसी अलायंस के द्वारा सपोर्ट किया गया था यहाँ पर हमारी कंट्री में भी कई सारी चीजों को, जिसके चलते हम लोग लोगों को दवाइयां प्रोवाइड करा सकें। अगर आज की डेट में बात करूं वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, जो कि एक इंटरनेशनल लेवल की ऑर्गेनाइजेशन है और यहां पर इन मुद्दों पर फोकस रखती है, तो बोला जा रहा है कि यहां पर एम ये है कि एटलीस्ट 40% जो लोग हैं किसी कंट्री के अंदर ईयर एंड तक का उनको बेसिकली वैक्सीनेट कर दिया जाए, ठीक है। पर लेकिन कुछ देश ऐसे हैं जहां पर ओनली 1% लोगों को ही यहां पर लोअर इनकम कंट्री वालों को अभी यहां पर बेसिकली दवाइयां मिल पाई है। अभी बात करें तो बहुत सारी 70 के कंट्री कंट्री ऐसी है जहां पर 10% जो पॉपुलेशन ही मिल पाई है। यहाँ पर 30% के करीब यहाँ पर इंक्लूडिंग अफ्रीका के अंदर आप लोगों को देखने को मिलेगा। कुछ कंट्री ऐसी हैं 30 कंट्री करीब जहां पर ओनली 2% आप लोगों को देखने को मिला है। यानी कि ये वो लोग हैं जहां पर खाना पीना दाना भी मुश्किल है, तो दवाई तो दूर की बात होगी, तो इनका कैसे काम चलेगा तो वो आप लोगों को देखना पड़ेगा। तो उसी के बारे में बात की जा रही है। वर्ल्ड के द्वारा क्लियर किया गया, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा अस्त्रजेनिका जो कोविशील्ड थी, कोविशील्ड जो दवाई थी यहाँ पर ये 4 वीक के अंदर यहाँ पर इसको अप्रूवल दे दिया गया वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। जबकि कोवैक्सीन दवाई को अप्रूवल देने में इनके द्वारा क्या लगा दिया, इनके द्वारा बीस, 20 हफ्ते लगा दिए। तो यहाँ पर कई सारे कंसर्न भी रेज उठाए जाते हैं कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन एक दवाई को तो यार झटके में आप लोग अप्रूवल दे दे रहे हो, दूसरी दवाई को आप लोग इतना लंबा समय लगा रहे हो। तो ये कहीं ना कहीं ये देखता है कि जो कंट्री एक ठीक ठाक कंट्री है उसको ढंग से अप्रूवल दे दिया और जो थोड़ी सी डेवलपिंग कंट्री है उसकी दवाई को अप्रूवल नहीं दिया। तो कई बार इनकी वर्किंग के ऊपर भी क्वेश्चन मार्क यहाँ पर लगाया जाता है, तो उसके चलते भी यहाँ पर ये न्यूज में रहते हैं, ठीक है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट मुद्दा रहता है। कोवैक्सीन के बारे में अगर मैं आप लोगों से बात करूं, यहां पर अभी इसको अप्रूवल दिया गया, तो आने वाले टाइम में ये बोला जा रहा है कि बच्चों के लिए अब तक हम लोग 18 साल से ऊपर तक को दवाई प्रोवाइड करा रहे हैं, अब इससे नीचे वालों को दवाई प्रोवाइड कराना है, ठीक है, कि 12 तक लेकर आना है, उससे नीचे लेकर आना है, तो उसके चलते अभी दवाइयां बनाई जा रही है, ठीक है। तो आने वाले टाइम में उसको भी अप्रूवल देखने को मिलेगा। तो मैन्युफैक्चरिंग सप्लाई एक तरीके से लार्ज स्केल पर हम लोग कर पाएंगे और एक तरीके से कंट्रीब्यूट भी यहां पर कर पाएंगे, जो वैक्सीन है ग्लोबल लेवल पर एडमिनिस्टर कर पाएंगे। तो मुद्दे घुमा फिराकर अगर नए देखें तो सीधा सीधा ये है कि सबसे पहले तो मैन्युफैक्चर करनी है दवाई, अपने आप को तो आप लोगों को बेसिकली एंजॉय करना है, दूसरों को प्रोवाइड कराना है। ये बिल्कुल ऐसे ऐसे पुराने टाइम में आप लोगों ने देखा होगा, आज के टाइम भी हालांकि इस्लाम के अंदर ये माना जाता है, अगर इस्लाम के अंदर आप लोग जाओगे कि अपनी कमाई का 5% जो है वो आप लोग को दूसरों की हेल्प में देना चाहिए, ठीक है। यानी कि जो भी आप लोग कमाते हैं, अगर आप लोग बीस हजार रुपये कमा रहे हैं तो उसका 5% कम से कम आप लोग जो है वो लोगों के लिए दो, यानी कि हर 100 में से 5 रुपए जो है आप लोगों को दूसरों के लिए हेल्प में लगा देना चाहिए। ये एक तरीके से इंसानियत के नाते यहां पर एक कंट्रीब्यूशन आप लोग बोल सकते हैं जो दूसरों के लिए जाता है। तो अपने देश के लिए तो मैन्युफैक्चर करो ही करो, दूसरों को भी दवाई प्रोवाइड करानी है, ये बेसिकली माना जाता है, ठीक है। तो ये मुद्दे रहते हैं जिनको इंप्लीमेंट करके चला जाता है। और देखिए ये जो बोलता हूं ना मैं आप लोगों को हमेशा कि जब भी किसी की हेल्प करें तो आप लोग ये एक ऐसा नहीं है कि आप लोग एक तरीके से यहाँ पर ये पेरेंट्स से पैसे लेकर आ रहे हैं उसमें से आप लोग किसी की हेल्प करनी है, ठीक है। ये हमेशा अपनी अर्निंग जब खुद आप लोग कमाने लगो उसमें से आप लोग लेकर चलो जब आप लोग की खुद की अर्निंग होने लगे, ठीक है। तो इससे क्या रहेगा, आप लोग के अंदर सेटिस्फेक्शन रहेगा कि आप लोग दूसरों की भी हेल्प कर पा रहे हो, और वो वाला सेटिस्फेक्शन ऐसा सेटिस्फेक्शन देता है कि उसके साथ में दुनिया के सारे सेटिस्फेक्शन आप लोग के फीके पड़ जाएंगे। नहीं यकीन आ रहा है तो इसको इंप्लीमेंट करके देखना, आप लोगों को ये चीजें समझ में आएंगी, ठीक है। तो ये था यहाँ पर आर्टिकल। I hope कि आप लोग के माइंड में इसको लेकर क्लैरिटी आई होगी। ओके, आइए अब चलते हैं आगे। यहाँ पर अब जो आप लोगों से मैं डिस्कस करने वाला हूं यहाँ पर, ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिनको ध्यान से सुनना, कई बार डायरेक्ट क्वेश्चन भी आप लोगों से बन जाते हैं। तो प्रीलिम्स फोकस डिस्कशन के ऊपर हम लोग फोकस करेंगे। ये हमारा सेकंड सेक्शन होता है डिस्कशन का, जिसके अंदर हम लोग जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स और फिगर हम लोग मेनली यहाँ पर देखते हैं, ठीक है। इसके अंदर बात करते हैं तो अभी यहाँ पर जो ड्यूटी कट की गई है और इसी के साथ में स्टॉक को लिमिट किया गया है, तो इसकी वजह से बोला जा रहा है कि जो ऑयल के प्राइस हैं वो अभी यहाँ पर थोड़े से डाउन आने वाले हैं। यानी कि अभी हमारी कंट्री में पाम ऑयल या फिर सोयाबीन ऑयल या फिर ग्राउंड नट हो गया, सनफ्लोर हो गया, मस्टर्ड ये हो गया, तो ये सारे सरसों का तेल, सूरजमुखी का तेल, ये मूंगफली का तेल, ये सारी चीजें जो हैं अभी सस्ती हो गई हैं। तो दिल्ली, मुंबई, अलीगढ़, ये अलग अलग एरिया में जिसको बेसिकली आप लोगों को देखने को मिलेगा, इनको कट किया गया है अलग अलग एरिया में। तो अलग अलग एरिया में अलग अलग तरीके से इसको कट किया जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर एक जो बेसिकली यहाँ पर देखने को मिलेगा, अगर दिल्ली में बात करें तो माइनस सिक्स हो गया। देखिए कई जगह आप लोगों को देखने को मिलेगा ये अलग अलग एरिया से निकाल कर लेकर आए, दिल्ली हो गया, मुंबई हो गया, अलीगढ़ हो गया, यहाँ कुडडलोर हो गया, ठीक है। तो ये देखने को मिलेगा अलग अलग एरिया में क्यों है अलग अलग, क्योंकि अलग अलग एरिया में ड्यूटीज वगैरह अलग अलग लाई जाती हैं। सेंटर अलग लगा रहा है वो तो चलो सब पर एक लग गई, पर स्टेट अलग अलग लगाता हुआ नजर आएगा। तो स्टेट का जो टैक्स लगता है वो कई बार प्राइस डिफरेंट कर देता है, तो इसलिए यहाँ पर आप लोगों को अलग अलग देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये आप लोगों को ये बताना है कहां कहां पर है। जैसे मुंबई कहां पर हो गया, महाराष्ट्र में हो गया, ठीक है। अलीगढ़ कहां पर हो गया, ये आप लोग उत्तर प्रदेश में देखने को मिलेगा। दिल्ली कैपिटल हो गया। इसी के साथ में बात की जा रही है कुडलोर, ये कहां पर हो गया, ये आप लोगों को बताना है, ठीक है। जाकर सर्च करना है इसको। तो बोला यह जा रहा है कि प्राइस जो है अभी यहां पर बोला जा रहा है पांच से दस रुपये कम हो गया यहां पर दिल्ली के अंदर भी आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इसके चलते काफी फायदा हो रहा है। कई सिटी में तो यहाँ पर दीपावली पे उसमें बीस बीस तक भी यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिला कम पर, लेकिन अभी ये बोला जा रहा है कि प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना हमारे देश में स्टार्ट की गई थी कोविड नाइन्टीन के जो लोगों को हेल्प पहुंचाने के लिए, तो बीस नवंबर तीस नवंबर के बाद में इसको कंटिन्यू नहीं रखा जाएगा, ठीक है। तो ये जो इंक्रीज की गई थी तो यहाँ पर रिलीफ जो है वो लास्ट ईयर बियॉन्ड यहाँ पर दो नवंबर 2030 तक का, ठीक है। तो फ्री राशन तो कोई प्लान नहीं है इसको एक्सटेंड करने का, तो गवर्नमेंट अब पैसा सेव करने के मुद्दे पर भी आ गई है, ठीक है। अभी यहाँ पर इसको मार्च 2020 में फिर लाया गया था, ठीक है, नवंबर तक का फिर आगे एक्सटेंड कर दिया गया। तो 80 करोड़ के करीब बेनिफिशरी बेनिफिशरी यहाँ पर देखने को मिलते। तो देखते हैं आगे कैसे चीजों को लेकर चला जाएगा, क्योंकि लोगों को काफी ज्यादा दिक्कतें देखने को मिलती तो उसकी वजह से ये न्यूज में था, ठीक है। आगे चलते हैं यहाँ पर ये काफी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आप लोग यहाँ पर बोल सकते हैं। कई बार ऐसा पूछा जाता है जैसे कि स्टैचू ऑफ यूनिटी के बारे में पूछ लिया गया आप लोगों से कहां थी, ठीक है। इसी के साथ में स्टैचू ऑफ पीस के बारे में आप लोगों से पूछा गया रिसेंटली, तो स्टैचू ऑफ यूनिटी कहां पर है और स्टैचू ऑफ पीस कहां पर है आप लोगों को ये बताना है। अभी यहाँ पर एक स्टैचू जो कि यहाँ पर आदिशंकर जो यहाँ पर आदिशंकर जी की यहाँ पर भी ये इनोग्रेट की गई है, अनवील की गई है, ये कहां पर केदारनाथ, केदारनाथ मूवी देखी होगी ना उत्तराखंड में आप लोगों ने, तो जो त्रासदी देखने को मिली यहाँ पर इनकी स्टेचू जो थी वो भी यहाँ पर बेसिकली यहाँ पर क्षतिग्रस्त हो गई थी, तो उसको फिर से रिवैम्प किया गया, उसको फिर से यहाँ पर रीडेवलप किया गया, तो उसके चलते ये न्यूज में है, ठीक है। तो प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब जो है यहाँ पर ये अभी पहुंचे, तो इनके द्वारा इसको इसके द्वारा इनके द्वारा इसको यहाँ पर इनोग्रेट किया गया, तो इसकी वजह से यहाँ पर ये न्यूज में थी, ठीक है। तो आप लोग इसके बारे में आइडिया रख सकते हैं।
एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर ये बन रहा है, अभी आप लोगों को शाहरुख खान का बेटा जब पकड़ा गया आर्यन खान, तो उसके चलते केस बन गया काफी बड़ा। तो यहाँ पर जो समीर वानखेड़े जो, जो यहाँ पर एनसीबी के यानी कि नेशनल जो यहाँ पर नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के जो डायरेक्टर थे, तो यहाँ पर अभी बेसिकली उनसे केस जो हटकर ये यहाँ पर कहाँ चला गया, ये बोला गया कि ये सेंट्रल जो हमारी कंट्री में आज के डेट में है उसके कंट्रोल सेंट्रल टीम के अंडर में चला गया है और यहाँ पर ये इनको सपोर्ट करने वाला है। कई सारे तो ये बोले थे इन्होंने द्वारा यहाँ पर बेसिकली करप्शन के केस देखने को मिले, कई सारी चीजें थी, वो एक अलग बात है, पर मुद्दा आप लोग इसके बारे में याद रखिएगा, ठीक है। एक इंपॉर्टेंट है यहाँ पर बेसिकली निहांग वॉरियर के बारे में बात की जा रही है, तो ऐसे कई सारे जो आर्ट हैं आप लोगों से इसके बारे में पूछा जा सकता है। तो यहाँ पर यह है गटका, ठीक है। तो निहांग वॉरियर जो है उनके द्वारा जी ए टी के है, तो ये परफॉर्म किया जाता है, तो ancient form of Sikh martial art है। और अगर आप लोग प्रीलिम्स का पेपर उठाकर देखोगे तो मैच करने के लिए आ जाते हैं यहाँ पर। अगर इसके बारे में बात करें जो गटका है यहाँ पर बेसिकली ये सिख गुरु के द्वारा यहाँ पर बेसिकली ये स्टार्ट किया गया था एक ट्रेडिशन, जो कि सिक्स्थ सिख गुरु थे जिनका नाम था गुरु हरगोबिंद जी, ठीक है। तो उनके द्वारा ये स्टार्ट किया गया सेल्फ डिफेंस में, क्योंकि मुगल टाइम पर जो बेसिकली एरा हुआ करता था तो उससे अपने आप को बचाने के लिए तो यहाँ पर इनके द्वारा इसको स्टार्ट किया गया था सेल्फ डिफेंस में। सेल्फ डिफेंस में आप लोगों के पास में कुछ ऐसे हथियार होने चाहिए, ठीक है। तो ये बातें यहां पर देखने को मिली। टेंथ गुरु जो थे गुरु गोविंद सिंह जी, उनके द्वारा इसको कंपलसरी बना दिया गया सेल्फ डिफेंस के लिए वेपन को, तो ये काफी इंपॉर्टेंट है। और फिर आगे चलकर इसको एज ए गेम के तरीके से भी लेने लगे, स्पोर्ट की कैटेगरी में डाल दिया। तो यहाँ पर गटका फेडरेशन ऑफ इंडिया बन गया जीएफआई 2008 में। अब यहाँ पर इसको ऐसा नहीं है कि एक पर्टिकुलर कम्युनिटी इसको बेसिकली लेकर चलती है, अब यहाँ पर ऑल फेथ और कम्युनिटी जो है वो यहाँ पर इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट जो फैक्ट आप लोगों को पता रहना चाहिए, ठीक है। एक और यहाँ पर देखने को मिल रहा है अभी कोविड नाइन्टीन के चलते काफी बुरी कंडीशन निकल कर आ रही है, तो उसके चलते यहाँ पर कोविड नाइन्टीन के साथ साथ में पोल्यूशन की बात अभी देखने को मिले, ठीक है। तो दिल्ली के अंदर ये बोला गया कि जो एयर की क्वालिटी है वो काफी ज्यादा डाउन यहाँ पर हो गई, तो उसी के चलते नेशनल कैपिटल रीजन के अंदर ये बोला गया सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के अंदर कि सीवियर कैटेगरी में पहुंच गई पोस्ट दीपावली, क्योंकि पटाखे वगैरह जलाए जा रहे हैं, ठीक है, और सर्दियां आती हैं तो किसान अपने खेतों को तैयार करते हैं, इसी के साथ में वेक्यूलर पोल्यूशन काफी ज्यादा देखने को मिलता है। तो कोई एक चीज नहीं है किसानों के जलाने से कोई दिक्कत आ गई या फिर पटाखे फोड़ने से कोई दिक्कत आ गई, तो ये अकेली ओनली दिक्कत नहीं है। यहाँ पर लोगों के पास में जो गाड़ियां हैं, अगर पार्क तक भी जाते हैं तो गाड़ियों में बैठकर जाते हैं, ठीक है, जहां पर साइकिल से चला जा सकता है वहां पर सब मोटरसाइकिल यूज करते हैं। तो इस तरीके से ये जो है एक तरीके से ये जो ये भी कंडीशन जो रहती है ये भी दिक्कतें क्रिएट करती हैं। तो हर एक इंसान आजकल में, चाहे वो किसान हो, चाहे पटाखे पटकाने वाला बच्चा हो, चाहे यहाँ पर गाड़ी चलाने वाला कोई व्हीकल हो, इवन कोई भी अगर कोई भी किसी भी तरीके से पोल्यूशन फैला रहा है, ठीक है, घरों में जो चूल्हे जलाए जाते हैं वो भी यहाँ पर इन सब चीजों में कॉन्ट्रीब्यूशन करते हैं। तो किसी एक के ऊपर ब्लेम करना कोई मतलब नहीं बनता है, हर एक इंसान पे इवन जनरेटर चलाए जाते हैं सिटीज में, और कहीं ना कहीं एक अलग अलग चीजों से यहाँ पर बेसिकली दिक्कतें देखने को मिलेगी। तो सबको काउंट करके चलें अगर, तो यहाँ पर ये यहाँ पर बेसिकली जो फ्राइडे के टाइम पे मॉर्निंग में छह बजे अगर देखें तो फोर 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 के करीब यहाँ पर एयर क्वालिटी इंडेक्स देखने को मिला।
तो इसका मतलब क्या है, 444 का मतलब अगर आप लोग देखो तो 400 से लेके 500 के बीच में सीवियर कैटेगरी में ही हो जाता है। इसका मतलब ये है कि एक हेल्दी इंसान भी जो बोलता है मैं हष्टपुष्ट इंसान हूं, वो भी एक तरीके से इस कैटेगरी में आ जाएगा कि बीमार दिखने लगेगा, ठीक है। तो नेशनल एयर क्वालिटी जो इंडेक्स है यहाँ पर ये, ये बेसिकली तैयार किया गया था 2014 में, और फिर स्वच्छ भारत मिशन भी यहाँ पर एक तरीके से इसके साथ में कनेक्ट करके देखा जाता है। अगर बात करें सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड और स्टेट जो यहाँ पर पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड है वो ऑपरेट करते हैं यहाँ पर नेशनल एयर मॉनिटरिंग प्रोग्राम को। आईआईटी कानपुर के द्वारा यहाँ पर इसको बेसिकली बनाया गया, रिकमेंड दिया गया बेसिकली। तो 3 इंडिकेटर इनके द्वारा फोकस करने की बात की गई थी स्टार्टिंग में, पर लेकिन नए में 8 पैरामीटर ये फॉलो करके चलते हैं। पार्टिकुलेट मैटर 10 हो गया, पार्टिकुलेट मैटर 2.5 हो गया, NO2 हो गया, O3 हो गया, CO हो गया, SO2 हो गया, NH3 हो गया और PB हो गया। और इनको कैटेगरी में जो डिवाइड किया गया है 6 कैटेगरी है। गुड का मतलब होता है 0 से लेके 50, सेटिस्फैक्टरी का मतलब होता है 51 से लेके बेसिकली 100, मॉडरेट का मतलब होता है 101 से लेके 200 और पुअर का मतलब होता है 201 से लेके यहाँ पर 300, वेरी पुअर का मतलब होता है 301 से लेके 400। और हम कहाँ बैठे हैं, हम बैठे हैं यहाँ पर <laughs> सीवियर कैटेगरी में, यानी कि एक हट हष्ट पुष्ट इंसान की भी कहानी खराब हो जाए, तो ये वाली चीजें देखने को मिलेगी। तो इसके बारे में बात की जा रही है। एक और इंपॉर्टेंट बात है यहाँ पर बेसिकली बात की जा रही है स्टबल बर्निंग के बारे में। स्टबल बर्निंग यानी कि खेतों में जो पुआल जलाना, तो उसके लिए इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। अभी एक सोल्यूशन लाया गया था पूसा डिकम्पोजर, आप लोग याद रखना, जो कि यहाँ पर सोल्यूशन निकाला गया था। इसमें क्या था, पूसा डिकम्पोजर में ये बोला गया कि आप लोग अगर 4 कैप्सूल को 25 लीटर पानी में मिलाकर अगर बेसिकली आप लोग इसको यूज करते हैं खेतों में, तो जो खेत आप लोगों का 45 दिन में तैयार होता था वो 20 दिन में तैयार हो जाएगा। तो किसानों को खेतों में पुआल को जलाने की जरूरत नहीं है। तो ये एक काफी इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर स्टार्ट की गई। तो अगर सोल्यूशन बात करें आप लोग इसको यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं किसानों के लिए, तो इंपॉर्टेंट है जिसके बारे में आप लोग याद रख सकते हैं, कई बार क्वेश्चन बन जाते हैं, ठीक है। अभी अगर नेक्स्ट आप लोगों से बात करूं तो इथोपिया के जो प्रेसिडेंट हैं उनके बारे में याद रखिएगा, प्राइम मिनिस्टर सॉरी एबे अहमद, इनको नोबेल पीस प्राइज दिया गया था इथोपिया में शांति बनाए रखने के लिए। पर लेकिन अभी इथोपिया के पास में जो रीजन है यहाँ पर बेसिकली, ठीक है, वहां पर अगर बात करें तो काफी ज्यादा दिक्कतें देखने को मिल रही है, जिसको टेगरे रीजन बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पर उसको सप्रेस करने की कोशिश की गई तो यहाँ पर अभी कंट्री के अंदर काफी ज्यादा काफी ज्यादा दिक्कत हो गई और स्टेट ऑफ इमरजेंसी यहाँ पर लगा दी गई है। तो इसके चलते ये काफी ज्यादा न्यूज में है, ठीक है। अगर मैप में आप लोग देखना चाहते हैं कि इथोपिया कहां पर है तो अपनी प्यारी कंट्री है यहाँ पर, और यहाँ पर आप लोग बेसिकली इथोपिया को देखिए, ये हॉर्न ऑफ अफ्रीका वाला जो रीजन है वहां पर देखने को मिलेगा। तो इसमें सोमालिया आ गया, ठीक है, इसी के साथ में इथोपिया आ गया, और ठीक है, एरिटेरा आप लोगों को देखने को मिलेगा। आप लोगों को ये बताना चलिए हॉर्न ऑफ अफ्रीका में कौन कौन सी कंट्री है, ये मैप बेस्ड क्वेश्चन भी आप लोगों का हो गया, मैंने आप लोगों को पढ़ाया भी था, ठीक है। तो इसका रिविजन कर लीजिए, फिर कल इसके बारे में मैं आप लोगों को बता दूंगा, ठीक है। तो ये इसके बारे में बेसिकली यहाँ पर बात कर रहे हैं, ओके। कुछ और छोटी लाइन है यहाँ पर, जो ग्रेटा थनबर्ग है यहाँ पर, ये इन्वायरमेंटलिस्ट है, इनके द्वारा बोला गया कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 26 जो है फेलियर है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर ईरान जो है वो एनरिच कर रहे हैं यहाँ पर यूरेनियम को बॉम्ब बनाने की राह पर चल रहा है, तो देखते हैं यहाँ पर ईरान न्यूक्लियर डील साइन की जाती है फिर नहीं। और सेंट्रल सेक्रेटरिएट जो है वो बेसिकली उसको अभी यहाँ पर और आगे उसका जो वर्क चल रहा है ना कंस्ट्रक्शन का, उसको आगे लेकर चलने की बात की जा रही है। आप लोगों को पता है हमारे देश में अभी सेंट्रल विस्टा बनाया जा रहा है, तो 2-3 बार उसके बारे में आप लोगों को बता चुका हूँ, फिर कभी टाइम मिलेगा फिर से डिटेल में उसको एक्सप्लेन कर दूंगा।
कंटिन्यूअसली देखिए आप लोग कनेक्ट रहते हैं तो बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं जो रिवीजन भी आप लोगों का होता रहता है, ठीक है। पर लेकिन रिवीजन भी इतना ही करना है कि आप लोगों का नया पोर्शन ना कुछ ना छोड़े, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि पुराना पुराना पढ़ाना, पुराना पुराना होता रहे, पता चला नया कुछ नहीं हो रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से बैलेंस बनाकर चलने की कोशिश करता हूं कि आप लोगों का नया कुछ ना छूटे और पुराने का आप लोगों का रिवीजन होता रहे। इसीलिए एडिटोरियल को जिस डिटेल में पढ़ाता हूं, ठीक है, तो आप लोग जरूर सुना कीजिए। एडिटोरियल ऐसे हैं, एथिक्स में आप लोग काम पहुंचाएंगे, ठीक है, सी सेट में आप लोग को फायदा पहुंचाएंगे, इसी के साथ में आंसर राइटिंग में आप लोग को फायदा पहुंचाएंगे, एसे लिखने में आप लोग को फायदा पहुंचाएंगे, आंसर राइटिंग में तो आप लोग को हो गया, इंटरव्यू में आप लोग को फायदा पहुंचाएंगे। तो एडिटोरियल नहीं छोड़ना है एक बार को, चाहे कुछ करो चाहे ना करो, तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट आप लोग जरूर याद रखना, ठीक है। तो तीन तो एडिटोरियल मैंने डिस्कस किए, बाकी की ये न्यूज आप लोगों से डिस्कस की जो कि इंपॉर्टेंट है, इनके बारे में आप लोग याद रखिएगा। क्वेश्चन इसको अटेम्प्ट कीजिए, देखता हूं कौन कौन सी आंसर दे रहा है, कल इसका आंसर मैं आप लोगों को बता दूंगा, ठीक है। तो पहला हम लोगों ने यहाँ पर ये देखा शराब के बारे में क्या क्या दिक्कतें चल रही है, काफी डिटेल में हम लोगों ने डिस्कस किया, और बाकी आर्टिकल 47 जरूर याद रखिएगा, ठीक है। दूसरे में हम लोगों ने यहाँ पर कई सारी गावी अलायंस वगैरह ये सारी और कोवैक्स फैसिलिटी क्या है और हमारे द्वारा जो दवाई अप्रूवल दी गई है वो देखा। क्लाइमेट चेंज के मुद्दे पर हम लोगों ने बात की हमारे देश में, और ये पांच सिद्धांत मोदी जी के द्वारा दिए गए हैं, इसके बारे में कौन कौन से हमारे देश में सिद्धांत है वो समझा हम लोगों ने। तो ये सारे मुद्दे आप लोगों से कई बार क्वेश्चन की फॉर्म में पूछ लिए जाते हैं। दो वीडियो रेगुलर देखने को मिलती है आप लोगों को, एक मॉर्निंग एक मॉर्निंग में और दूसरी इवनिंग में, तो दोनों को अपनी लाइफ का पार्ट बना लीजिए। करंट अफेयर और स्टेटिक सारे कवर हो जाएंगे। बाकी तेल के प्राइस में क्या चल रहे हैं ये अभी हम लोगों ने केदारनाथ में कुछ बातें यहाँ पर देखी, इसी के साथ में जो केस चला था वो समझा, ठीक है। पोल्यूशन के बारे में बात की, ये क्या है, और यहाँ पर इसी के साथ में पूसा डिकम्पोजर के बारे में बात की, इसी के साथ में हम लोगों ने यहाँ पर बेसिकली घटक जो कि निहांग वॉरियर का जो मार्शल आर्ट है वो समझा, क्या इरिटेरिया में चल रहा है, और ये सारी चीजें हम लोगों ने समझी। आज का डिस्कशन यहीं पर समाप्त करते हैं। पीडीएफ यहाँ पर आप लोगों को मिल जाएगी और आंसर राइटिंग जरूर कीजिएगा, ऐसे दूंगा उसको जरूर अटेम्प्ट करना। तो नेक्स्ट लेक्चर में मिलता हूँ, अपना ध्यान रखिए, बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करा। मिलता हूँ नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।